Hi everyone, this is Robin and I welcome you to all in a very important video जहां पर हम जानेंगे Iron Dome के बारे में। तो देखिए, आपने देखा होगा इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में किस तरीके के करंट इश्यूज़ निकल कर आ रहे हैं। हमने लास्ट वीडियो में जाना था कि जेरूसलम के अंदर अल अक्सा मस्जिद के अंदर इज़राइल पुलिस के द्वारा लिए गए एक्शन के बाद कितना ज़्यादा वहाँ पर आपको इंटरनेशनली और इवन इसराइल के अंदर ही प्रतिक्रियाएं देखने के लिए मिली। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि गाज़ा से कल जो हमास हैं उनके द्वारा लॉन्च किए गए उनके रॉकेट्स को डिफेंड करने के लिए इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम, जिसे हम Iron Dome के नाम से जानते हैं, उसने यहाँ पर इसराइल के अंदर प्रोटेक्शन का काम किया। इसके बारे में जानेंगे कि क्या है, क्या स्पेसिफिकेशन है, ये काम किस तरीके से करता है। तो चलिए इस पूरी सिचुएशन को यहाँ पर एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है रॉबिन, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आपने देखा होगा, ये अगर हम बात करें इसराइल के मैप की, तो यहाँ पर आप देखेंगे गाज़ा स्ट्रिप। गाज़ा स्ट्रिप्स में हमास लोगों का काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है। हमास, जिसे एक टेररिस्ट ग्रुप का नाम दिया जाता है यूएन के द्वारा, तो उन्होंने यहाँ पर गाज़ा के बराबर में यहाँ पर इसराइल की कैपिटल है तल अवीव। देखिए, अपने आप में इसराइल तल अवीव को अपना कैपिटल नहीं मानता है। इसराइल ये बोलता है कि हमारा कैपिटल है जेरूसलम, लेकिन दुनिया के अलग-अलग इकोनॉमीज़, अलग-अलग देशों के द्वारा तल अवीव को ही यहाँ पर रिकॉग्नाइज़ किया जाता है as the capital of Israel. तो हुआ क्या, गाज़ा पट्टी में हमास थे, हमास ने यहाँ पर अपने रॉकेट्स दागने शुरू किए अपने आसपास वाले एरियाज़ में इसराइल के, जिसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट सिटी यहाँ पर आता है तल अवीव निकलकर, जो कि अपने आप में इसराइल के अंदर बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस, इन सभी के यहाँ पर हेडक्वार्टर्स भी हैं। तो अगर मैं बात करूँ आपसे कि इसराइल के अंदर हमास ने ये जो रॉकेट लॉन्च किए हैं, कोशिश करी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कैजुअलिटीज़ यहाँ पर इसराइल को दे पाएँ, जो कि हमने पिछले टाइम पर देखा था कि जिस तरीके से इसराइल पुलिस ने तल अवीव, I mean Jerusalem के अंदर अल अक्सा मस्जिद के अंदर लिए गए एक्शन के खिलाफ बेसिकली ये रिटेलिएट देखने के लिए मिला हमास की तरफ से। तो देखिए, मैं बात करूंगा हमास के द्वारा जो रॉकेट इन्होंने यूज़ किए, ये बेसिकली बहुत ही लो कॉस्ट कासम रॉकेट होते हैं। एक सिंपल स्टील आर्टिलरी रॉकेट होते हैं जो कि ईरान और जो मिलिट्री आर्म है हमास की, इनके द्वारा डेवलप किया गया है। तो इनको ऐसे ज़्यादा बहुत बड़ा इकोनॉमिकली भी इश्यू नहीं आता है। तो छोटी कॉस्ट के, low cost, low effective type के ये मिसाइल्स होते हैं जिन्हें यूज़ किया गया हमास के द्वारा। अब देखिए, इसके बाद होता क्या है, Iron Dome जो कि इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम है वो अपना हरकत में आता है, लेकिन फिर भी 80% या फिर 85% जो हमास के रॉकेट थे उन्हें एयर डिफेंस यहाँ पर रोक लेता है, लेकिन कुछ परसेंटेज ऑफ जो हमास के रॉकेट हैं वो इनकी मेन सिटी टेल अवीव में जाकर गिर जाते हैं और कुछ इस तरीके का यहाँ पर दृश्य देखने के लिए मिलता है। आप देखेंगे कि इतनी इंपॉर्टेंट सिटी में इतना ज़्यादा इन्होंने कैजुअलिटीज़ फैलाई, इतनी ज़्यादा कैजुअलिटीज़ यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती हैं, काफ़ी लोगों को भी यहाँ पर अपनी जान गंवानी पड़ी। इवन भारत की एक महिला थी जो कि यहाँ पर इनकी भी डेथ हो गई। She was one of them who were killed in the Gaza.
I mean by the Gaza in the rocket attack on the Israel. तो ये आप सभी ने न्यूज़ में भी देखा होगा, ये ज़्यादा काफ़ी चर्चा में भी है इशू। अब देखिए इसके बाद हम देखेंगे कि जो इसराइल का iron dome defense system है, यानी कि जो एयर डिफेंस सिस्टम है iron dome, ये किस तरीके से काम करता है इसके बारे में हम देखेंगे। तो देखिए इसे डेवलप किया गया है राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम और इसराइल एयरस्पेस इंडस्ट्रीज़ के द्वारा। इसके बाद ये जो iron dome है एक ये future multi tiered missile defence system है जो कि इसराइल यहाँ पर डेवलप कर रहा है इनके बाकी के भी इसी तरीके के प्रोजेक्ट के साथ, जिसमें आपका एरो टू आता है, एरो थ्री आता है, आयरन बीम आता है, बराक एट आता है। बराक एट के बारे में आपने काफ़ी टाइम पहले सुना होगा, जिसमें कि इंडिया और इसराइल दोनों मिलकर साथ में काम कर रहे हैं। इसके साथ साथ डेविंग स्लिंग भी इनका एयर डिफेंस सिस्टम का काम करता है। इसके बाद आपको अगर मैं इसके काम करने का तरीका बताऊं तो मान लेते हैं कि इस सिटी के उधर आपका गाज़ा स्ट्रिप है जहां से हमास अपने इस तरीके के ये मिसाइल दाग रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर इनका iron dome जो पूरा सिस्टम है वो यहाँ पर काम करता है। एक इनका यहाँ पर रडार होता है जो कि डिटेक्शन एंड ट्रैकिंग रडार हम इसे बोल सकते हैं। ये यहाँ पर चीज़ों को देखता है कि किस तरीके से यहाँ पर ये आपका आने वाला है। इनके अंदर इनके खुद के एडवांस सॉफ्टवेयर प्रिडिक्टर्स लगे होते हैं जो कि प्रिडिक्ट करते हैं कि ये किस जगह पर जाएगा। देन वो सिग्नल आपका अपने यहाँ पर दिए गए इंटरसेप्टेड मिसाइल्स को भेजता है जो कि यहाँ पर दागे गए हमास के द्वारा जो भी रॉकेट्स हैं उनको जाकर ऊपर डिस्ट्रॉय कर देता है। तो एक बेसिक स्ट्रक्चर है जहाँ पर ये एयर डिफेंस सिस्टम यहाँ पर इसराइल का वर्क करता है। आप सभी को पता है कि इसराइल की टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छे से डेवलप भी करी है, काफ़ी ज़्यादा इन लोगों का अलग अलग देश में अपने डिफेंस सिस्टम से व्यापार भी होता रहता है। उसके बाद देखिए ये एक फुटेज जारी किया गया था इसराइल के एयर डिफेंस के द्वारा, जहां पर इस तरीके से गाज़ा की तरफ से ये मिसाइलें आ रही थी और इनका यहां पर ये iron dome यहां पर इन्हें डिटेक्ट करके इन्हें डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करता है। ये आप सभी ने शायद वीडियो देखी होगी। <clears throat> तो देखिए इसके अलावा अगर मैं और बात करूं तो एक्चुअली क्या है, इनको जो iron dome की कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। I think forty thousand पर मिसाइल इनका एक कॉस्ट आता है। जनरली क्या होता है, जब कभी भी गाज़ा आई मीन जो हमास होते हैं वो इसराइल के अलग अलग एरिया में अपनी मिसाइलें दागते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये ज़्यादा वहाँ पर अपने डिफेंस सिस्टम को यहाँ पर ओपन नहीं करते हैं, अगर ये नहीं लगता है कि वो मेन सिटी या मेन कैजुअलिटी से बाहर है। लेकिन यहाँ पर जो यहाँ पर अटैक किया गया वो मेन सिटी में किया गया, तो यहाँ पर इन्होंने इसे यूज़ किया। जहाँ पर एक तरफ अगर आप हमास के रॉकेट्स या फिर मिसाइल्स की बात करेंगे तो उनकी कॉस्ट लगभग 2000 से चालीस हज़ार डॉलर की निकल कर आई थी, और कहीं पर आपको अगर इसराइल की बात करें ये काफ़ी महंगा पड़ता है। अब देखिए अगर मैं आपसे बात करूं कि काम किस तरीके से करता है, मैंने आपको बताया एक थ्री पीस सिस्टम होता है इंटरसेप्टर बैटरीज़ का जो कि रॉकेट शूट करते हैं स्काई के अंदर। एक रडार ट्रैक करता है रॉकेट को और उसके हिसाब से ही वो अपने सिग्नल बेल भेजता है एडवांस सॉफ्टवेयर प्रोडक्टर की तरफ से, और एक रॉकेट की ट्रेजेक्टरी यहाँ पर डिसाइड करके इन चीज़ों को फॉर्म किया जाता है।
अब देखिए इफेक्टिवनेस अगर इसकी जानेंगे तो लोगों ने ये भी कहा कि अलग अलग लोगों ने अपनी बातें कही कि 85% ये यहाँ पर इफेक्टिव है या कुछ और है, लेकिन हमने देखा कि लगभग 500 से 600 यहाँ पर मिसाइल दागी गई, जिसमें से काफ़ी ज़्यादा मिसाइल्स को यहाँ पर हमास की क्षतिग्रस्त होने से उसे रोका गया by the defence system, air defence system of the Israel. तो ये कुछ कुछ चीज़ें थी जो हमने यहाँ पर अपनी वीडियो में देखी, आपने ये सभी पूरे इशू देखे होंगे। तो चीज़ें कहीं ना कहीं सही नहीं है, हर किसी को यहाँ पर नुकसान है। इंटरनेशनल जो कम्युनिटी है वो भी कह रही है कि भाई आपको एक सिंगल टेबल पर आना पड़ेगा, आपको डिस्कस करना होगा इन सभी इश्यूज़ को लेकर, क्योंकि इस तरीके से हम कंटिन्यू नहीं कर सकते किसी भी देश के और किसी भी तरीके से इतने ज़्यादा डेवलपिंग कंट्रीज़ इस तरीके की अगर हरकत करेंगे तो वो किसी ना किसी के लिए भी सही नहीं होगा। तो this was all from the video. अगर आपको unacademy पर किसी भी कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन लेना है, चाहे आप यूपीएससी की तैयारी करें, SSC, कैट, नेट या बैंक, किसी भी एग्जाम की अगर आपको तैयारी करनी है तो आप वहाँ पर सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और वहाँ पर आप कोड यूज़ करिए robin dot B S R. This code will help you and give you more discount in your subscription fees. तो इस कोड को ज़रूर याद रखिए, robin dot B S R आपको एक कोड यूज़ करना है और इससे आपको आपके सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट होगा। मैं रॉबिन आपसे विदा लेता हूँ, नेक्स्ट पार्ट में फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.